तो वेल्कम टू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग आशा करते हूं अच्छे होंगे तो अभी तब्यत खराब होने की वज़े से मैं धंग से प्रोपरली नहीं बना बा रही हूं ब्लॉग तो थोड़ा सा ही कुछ दिखा रही हूं जिसमें थोड़ा बत बस काम कर रही हैं बहु बेटियां तो फिर मैं कल से आपको शायद थोड़ा सा धंग से ब्लॉग मेरा मिल जाए तो आप जरूर देखेगा आज की ब्लॉग में मैंने केवल खाना वगेरा दिखाया है काम घर में हो रहा है वो दिखाया है तो देखेगा जरूर ब्लॉग को और आप लोगों की शुब कामनाए मेरे तक पहुंच चुकी हैं और मैं धीरे धीरे ठीक हो रही हैं आपके कमेंट्स मुझे मिल चुके हैं और मैं कोशिश करूँगी कि मैं ब्लॉग ही बनाऊंगी आपके लिए चाय छोटा ही बनाऊं और जरूर बनाऊंगी तो आप जो साथ मिला है मुझे साहोग मिला है उसके लिए भौध भौध धन्यवाद आप लोगों को और देखे ब्लॉग आज का जिए लोगों को प्रोग आपके लोगों को और देखे बनाऊंगी यारा बचे का टाइम है और हम लोग खाना लगा रहे हैं तो बस मेरा तो ही ही कहना है कि फुरा सा भी अगर उठने जैसे औरत हो जाती है और इसी तरह मैं भी थोड़ी सी उठी तो मैंने सोचा थोड़ा सा खाना लगाने में हैल्प कर देती हैं वैसे बेटी सब कुछ करवा देती है काम बहु से ऐसी कोई भी परिशानी नहीं है तो थोड़ा मेरी इच्छा हुई तो मैं भी आगई किचन में और हम लोग खाना जाने लेकी है लगाने लेकी है झाल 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 तो बहु का अपनाव उपर की जो किलिनिक का काम है वो भी रहता है उसके केस आते रहते हैं तो वो दोपे रहते हैं पैर को भी संभालती है या बीच में भी आ जाता है था हम लोग हैल्प कर देते हैं काम में अपना काम संभाल लेती हैं लेकिन दोनों की काम वो संभाल लेती अच्छे से तो यहां परशाम हो गए गर हम दाल चावल बनाने की तैयारी कर रहे हैं क्योंकि सुबह हमने थोड़ा सा हेविका नगा लिया था तो हमने सुचा कि दाल चावल बना लेते हैं तो इसके साथ भी मैंने थोड़ी सी हेल्प कर दी उसकी क्योंकि खाली बैठे बैठे भी क्या करूँ तो बस मैंने थोड़ी सी उसकी हेल्प कर दी क्या कर दी बन्य.. झाल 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 झाल